नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 6 नवंबर 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। चार ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है सैटरडे आज, इन चार आर्टिकल्स को हम डिस्कस करेंगे। पहला आर्टिकल क्या है? तो भैया इस महीने के आखिरी में स्विट्जरलैंड का एक शहर है जिनीवा, जिनीवा में होने वाली है twelfth ministerial conference of the World Trade Organization. इसको नाम दिया गया है एम सी ट्वेल्व। एम सी ट्वेल्व मतलब मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस और बारहवीं मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस कहां पे हो रही? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। क्या हो, मतलब इस समय पे इसके होने का क्या फायदा है? इससे पहले जो कॉन्फ्रेंस होनी थी वो कजाकिस्तान में होनी थी जून 2020 में, बट उस समय पे आपको पता है कि कोविड नाइनटीन अपने पीक पे था तो दुनिया बंद पड़ी थी और वो कॉन्फ्रेंस भी रद्द कर दी गई थी, इनफैक्ट पोस्टपोन कर दी गई थी। उस पोस्टपोनमेंट के डेढ़ साल बाद अब जाके यहाँ पे ट्वेल्थ मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस हो रही है। इस ट्वेल्थ मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस का एजेंडा क्या-क्या होगा, कौन-कौन से पॉइंट्स पे यहाँ पे बातचीत होगी, इन सब चीजों को इस आर्टिकल में देखेंगे। काफी अच्छा आर्टिकल है, मैं बोलूंगा। नेक्स्ट आर्टिकल में बोलूंगा, ये भी बहुत अच्छा है, the right time for India to have its own climate law. इसको लिखा है नेहा सिन्हा जी ने, एक कंजर्वेशन बायोलॉजिस्ट हैं ये, और इनका व्यू पॉइंट एक टर्म्स में बहुत अच्छा है। ये बोल रही हैं कि देखिए, मोदी जी ने और हमारी भारत सरकार ने ग्लासगो में एम्स तो बहुत सारे बता दिए, पंचामृत मैंने आपको बताया भी था कि पांच एम्स इंडिया के, लेकिन इन एमों को इंप्लीमेंट करने के लिए और क्लाइमेट और एनवायरनमेंट के फील्ड में इंडिया में सच में कुछ काम करने के लिए इंडिया को अपने खुद के Climate law की जरूरत है। हमारे पास अभी जो एग्जिस्टेंट लॉ है, जैसे कि environment protection act 1986, the water prevention and control of pollution act, wild life protection act, the air prevention and control of pollution act 1981, ये अलग-अलग एलिमेंट्स को देख रहे हैं, वाटर को देख रहे हैं, एयर को देख रहे हैं, एनवायरनमेंट को देख रहे हैं, एक आपका वाइल्ड लाइफ को देख रहा है, लेकिन ये सब नेचर के, क्लाइमेट के एक सब पार्ट है। हमें ओवरऑल क्लाइमेट को देखने के लिए एक स्पेसिफिक Climate law चाहिए और इस कंटेक्स्ट में फेवर में कुछ पॉइंट्स दिए हैं यहाँ पे नेहा जी ने, तो इसको डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग कीपिंग द फेथ। बेसिकली यहाँ पे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने कोवैक्सीन को इमरजेंसी यूज लिस्टिंग का खिताब दे दिया है, मतलब इमरजेंसी यूज अप्रूवल मिल गया है कोवैक्सीन को। तो दुनिया भर की बहुत सी कंट्रीज में अब कोवैक्सीन एडमिनिस्टर की जा सकती है। बहुत सारे देश हैं जहां पे कोवैक्सीन लगाए गए जो यात्री हैं इंडिया के लोग हैं, वो उन देशों में ट्रेवल कर सकते हैं। हालांकि इंडिविजुअल अप्रूवल भी चाहिए होगा, सिर्फ डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूवल दे दिया उतना इनफ नहीं है, जब तक बाकी कंट्रीज अप्रूवल नहीं देंगी कोवैक्सीन वैक्सीनेटेड इंडियंस को आने के लिए, तब तक वो वहां पे नहीं जा सकते। तो इस आर्टिकल में बस ये कोवैक्सीन को जो अप्रूवल मिला है इसके कंटेक्स्ट में बात की गई है, इसको देखेंगे। और finally the cost of prohibition, आपको पता होना चाहिए कि Bihar में बहुत लंबे समय से शराब बैन है, दारू बैन है वहां पे।
अब बैन को रूरल वुमेन ने बहुत सपोर्ट किया, क्योंकि पहले हस्बैंड वगैरह खूब पीते थे, अपनी बीवियों को पीटते थे। अब ये सब चीजें नहीं होती हैं। लेकिन उसके बाद इस तरीके की खबरें जब सामने आती हैं कि भी कुछ दिन पहले 25 लोग Bihar के गोपालगंज में मर गए। क्यों मर गए? क्योंकि उन्होंने ये जो फेक देसी दारू होती है वो पी ली थी। और स्पूरियस लिक्वर पता नहीं कैसे बनाया जाता है, ऐसा आप कह लो कि एडिबल होता भी है कि नहीं होता है। तो ऐसा फेक अल्कोहलिक लिक्वर को कंज्यूम करके अगर लोगों को जान जा रही है तो इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि ये बेटर होता कि ओवर द काउंटर अगर दारू बिकती, लोग ढंग से पीते तो कम से कम मरते तो नहीं। तो ये जो टोटल बैन होता है जिसको आप प्रोहिबिशन बोलते हो, ये किस हद तक इफेक्टिव होता है वो उसके बारे में इस आर्टिकल में बात की गई है, इसको यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो ये चार आर्टिकल्स हैं, चार ही हैं या चार ही हम डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले अपने मेंबर्स का स्वागत कर लेते हैं। किरण शर्मा ने हमको ज्वाइन किया है, अरानी जना ने हमको ज्वाइन किया। अरानी जना का ये थर्ड मंथ है member, welcome back Arani Jana. Then, uh, Papali Priyadarshini ने हमको ज्वाइन किया है, इनका पूरा नाम है पपाली प्रियदर्शनी पात्रा, तो वेलकम पपाली प्रियदर्शनी पात्रा। पल्लवी राभा ने हमको ज्वाइन किया, इनका second month as a member. Ashwini Kumar Singh ने हमको ज्वाइन किया, इनका ट्वेल्थ मंथ एज ए मेंबर। अश्विनी पूरे 12 महीने से मेंबर है। Thank you so much Ashwini Kumar Singh, thank you so much for your consistent support. Mister Cake ने हमको ज्वाइन किया, मिस्टर केक का ये fourth month as a member, welcome back mister Cake. Mrunal Baravkar ने हमको ज्वाइन किया, अनुराधना तिवारी ने हमको ज्वाइन किया, इनका fourth month as a member, welcome back Anuradhana. Dvaipayan Chattopadhyay ने हमको ज्वाइन किया, इनका भी fourth month as a member, welcome back Dvaipayan Chattopadhyay. तो Dvaipayan Chattopadhyay fourth month as a member, Anuradhana Tiwari fourth month as a member, Mrunal Baravkar mister Cake fourth month as a member. Thank you so so much Dvaipayan, Anuradhana, mister Cake. Special thanks to Ashwini Kumar Singh, 12 month as a member, 1 year as a member. Thank you so so much for joining us recurrently. Pallavi Rabha second month as a member, special thanks. Papali Priyadarshini, thank you so much for joining. Arani Jana, 3 months as a member, thank you so much Arani. And Kiran Sharma, I welcome you back guys and girls to my channel as a member. Thank you so much for your consistent support. Thank you for helping me being sustainable. Next बात करते हैं, शुरुआत कर रहे हैं एक्चुअली में charting a trade route after MC12। अगर video पे लाइक का बटन नहीं दबाया है, video को शेयर नहीं किया तो कर दीजिए, इससे video का एंगेजमेंट बढ़ता है। प्लीज video को एंगेजमेंट में बढ़ाएं ताकि यूट्यूब इस video को ज्यादा रिकमेंड करे। तो अब बात कर रहे हैं हम लोग WTO की ट्वेल्थ मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस की। जेनेवा स्विट्जरलैंड में बुलाई जा रही है। कजाकिस्तान में जब शेड्यूल थी जून 2020 में, इसके डेढ़ साल बाद, ऑब्वियस सी बात है उस समय पे कजाकिस्तान में नहीं हुई और बीच में हो नहीं पाई। क्यों नहीं हो पाई? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कोरोना का पेंडेमिक था। लेकिन अब कोरोना के पेंडेमिक के बाद जो ट्रेड है वो थोड़ा स्टेबलाइज होता नजर आ रहा है। जो रिसेंट WTO के एस्टिमेट्स है वो ये बोलते हैं कि जो ग्लोबल ट्रेड वॉल्यूम्स है वो 2021 में लगभग 11% बढ़ेंगे। ये एस्टिमेट है, चूंकि अभी 2021 खत्म नहीं हुआ है, तो 2021 में ग्लोबल ट्रेड वॉल्यूम्स 11% बढ़ेंगे when comparison to 2020, और 2020 में 5% बढ़ेंगे when compare to 2021।
तो आप कह सकते हो कि कहीं ना कहीं 2021 तक जो ग्लोबल ट्रेड वॉल्यूम्स है वो प्री कोरोना पैंडेमिक के टाइम से ज्यादा चले जाएंगे। तो डेफिनेटली यहाँ पे एक प्रकार की बॉयंसी आ रही है ट्रेड वॉल्यूम्स में, ट्रेड वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं और इस प्रकार की बॉयंसी इंडिया जैसी डेवलपिंग कंट्रीज की बहुत मदद कर सकती है, क्योंकि इंडिया जैसी डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर जो डोमेस्टिक मार्केट है वो अभी तक पूरी तरीके से नहीं उठ पाया है। अभी भी लोगों के पास जेब में पैसा कम है, अभी भी अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा है, तो उसके चलते लोग ज्यादा पैसा खर्च कर नहीं रहे हैं और लोग ज्यादा खर्च नहीं करेंगे तो डिमांड पैदा नहीं होगी। लेकिन उसके बावजूद इंडिया जैसी कंपनीज एक्सपोर्ट करके चीजों को अपनी डोमेस्टिक एक्टिविटीज बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो अलग-अलग ट्रेड मिनिस्टर हैं दुनिया भर के, वो MC12 में मिलने वाले हैं मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस में। तो इन नए चैलेंजेस के बीच में कुछ हद तक ट्रेड रूल्स को रिविजिट करना जरूरी है, कुछ हद तक एक ऐसा वर्क प्रोग्राम बनाना जरूरी है जो कि कंटेक्चुअल रियलिटी से मैच करता हो और आगे आने वाले समय में इस वर्क प्रोग्राम के अंदर जो ट्रेड ग्रोथ है वो मोमेंटम पकड़ सके। ये सब बात यहां पे बताई जा रही है। तो ट्रेड को बढ़ाने के लिए ओवरऑल रूल्स ऑफ एंगेजमेंट को सूटेबली यहां पे अमेंड करने की जरूरत है। इंटरनेशनल ट्रेड को और इवॉल्व करने की जरूरत है ताकि वो पूरी दुनिया की इकोनॉमिक डेवलपमेंट में एक मेजर रोल प्ले कर सके। चलिए अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन क्या हम ये कह सकते हैं कि इस बार का जो MC12 होगा वो कम इनिक्विशियस होगा? इनिक्विशियस का मतलब होता है विकेड, इमोरल, चालाक। क्या है ना कि ग्लोबल ट्रेड बहुत चालाक है। ग्लोबल ट्रेड में जो लोग एडवांटेज पे हैं वो अपने एडवांटेज को मेंटेन रखना चाहते हैं और जो लोग डिसएडवांटेज पे वो हमेशा पीछे रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं जो कि ट्रेड के कंटेक्स्ट में बहुत आप कह सकते हो फॉरवर्ड पोजीशन में, वो कभी भी अपनी पोजीशन को कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगी, कभी भी एक लिमिट से ज्यादा अनडेवलप्ड कंट्रीज को आगे नहीं आने देंगी। तो क्या इस पूरे MC12 में कुछ ऐसा आप कह सकते हो भलाई का माहौल दिख रहा है इन अलग-अलग कंट्रीज के बीच में जिसके चलते ये लो डेवलप्ड कंट्रीज को आगे आने दें? ऐसा लग नहीं रहा है। कुल मिला के MC12 में बातचीत किसके किसके ऊपर होने वाली है? जब भी कोई WTO की मिनिस्टीरियल कॉन्फ्रेंस होती है, कोई भी मीटिंग होती है, तीन चार चीजें जिनके ऊपर हमेशा बातचीत होती है और वही यहाँ पे होगी। एक है electronic commerce, e commerce. E commerce के ऊपर बातचीत 1990s से हो रही है, आज से नहीं हो रही। फिर इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन और फिशरीज सब्सिडीज, ये तीन ऐसे पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर मेन बातचीत यहाँ पे होने वाली है। एक और पॉइंट है जो कि स्पेसिफिकली जिसके बारे में बातचीत की जाएगी ट्वेल्थ मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस में पहली बार, वो ये है कि कोविड नाइनटीन के ट्रीटमेंट से रिलेटेड जो भी दवाइयां हैं, जो भी मेडिसिनल प्रोडक्ट हैं, जो भी टेक्नोलॉजी है, उसका intellectual property right. Basically India और साउथ अफ्रीका ने 2020 के एंड में अक्टूबर के लगभग एक प्रपोजल सामने रखा था, जिसके चलते कहा गया था कि भाई दुनिया भर में जितनी भी कोविड की वैक्सीन बनी है और उससे रिलेटेड जो भी फार्मास्यूटिकल टेक्नोलॉजी है, इसको ट्रिप्स वेवर मिलना चाहिए, इसके ऊपर आईपीआर रेगुलेशन नहीं लगने चाहिए। ये टेक्नोलॉजी पूरी दुनिया के हर कंट्री को अवेलेबल होना चाहिए, इंक्लूडिंग गरीब कंट्री। तो उससे होगा क्या? उससे होगा ये कि सबको वैक्सीन मिलेगी, सबको कोरोना का ट्रीटमेंट मिलेगा। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, डेवलप्ड कंट्रीज इसको नहीं मानेंगे। यूएस, कनाडा जैसी कंट्रीज क्या बोलेंगे कि भाई हमारे देश में लोग पेमेंट करेंगे तब उनको दवाई मिलेगी, और अगर हम अफ्रीका जैसी कंट्रीज में दवाइयां दे देते हैं वहां लोगों को फ्री में मिलेगी, तो मतलब क्या है हमारे डेवलप्ड होने का अगर अनडेवलप्ड कंट्रीज में फ्री में ऐसी दवाइयां बिकने लगे। तो इस प्रकार की बातें हैं यहाँ पे। जो बड़ी बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं वो पूरे ग्लोबल मार्केट्स को डोमिनेट करती हैं, उनके पास मोनोपोली राइट्स हैं, आईपीआर राइट्स हैं अपनी दवाई बेचने के। अगर दवाइयां वो गरीब कंट्रीज में सस्ते में बेचने लगे तो उनके प्रॉफिट्स कम हो जाएंगे। उनका बोलना है अगर हमारे प्रॉफिट्स कम हो गए तो हम बिलियंस ऑफ डॉलर्स क्यों इन्वेस्ट करें कोरोना के रिसर्च में। हालांकि कोरोना के फार्मास्यूटिकल रिसर्च में प्राइवेट कंपनियों से ज्यादा सरकारी पैसा लगा है। सरकारों ने बहुत बहुत पैसा एलोकेट किया था इमरजेंसी बेसिस पे वैक्सीन बनाने के लिए। अब चूंकि वैक्सीन बन गई है तो डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज में तो अवेलेबल फिर भी हो पा रही है, लो इनकम कंट्रीज में वैक्सीन की बहुत प्रॉब्लम है। अगर आप लैटिन अमेरिका में चले जाओ, लैटिन अमेरिका तो चलो फिर भी ठीक है, अगर आप अफ्रीका जैसी कंट्रीज में चले जाओ हालत बहुत खराब है। लो इनकम कंट्रीज में 4.1% आबादी को अभी तक एक डोज मिली है। Only one point four, only a mere 4.1% of the population in low income countries have received at least one dose. तो कम से कम एक डोज पाने वाली पॉपुलेशन लो इनकम कंट्रीज में केवल 4.1% है। हालात इतने ज्यादा खराब हैं। इसीलिए अक्टूबर 2020 में WTO में इंडिया ने एक प्रपोजल रखा था कि कोविड नाइनटीन से रिलेटेड हेल्थ प्रोडक्ट्स और टेक्नोलॉजी जिसमें वैक्सीन इन्वॉल्व है, इसके ऊपर आईपीआर रिक्वायरमेंट नहीं लगनी चाहिए, इनको ट्रिप्स वेवर मिलना चाहिए। तो फाइजर और मॉडर्ना जैसी वैक्सीन को बनाने की टेक्नोलॉजी इंडिया के अंदर की फार्मास्यूटिकल कंपनीज के पास भी होना चाहिए, ताकि दवाइयों को बना के Africa, Latin America, South Asia के गरीब इलाकों में भेजा जा सके, ताकि लोगों को वैक्सीनेशन मिल सके। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, डेवलप्ड कंट्रीज ने ऐसा नहीं होने दिया। अब एक लिमिटेड सपोर्ट मिला यूएस ने, जो जो बाइडन का एडमिनिस्ट्रेशन है, इसने एक लिमिटेड बेसिस पे कहा कि चलो ठीक है, वैक्सीन के रिस्पेक्ट में हम इंडिया और साउथ अफ्रीका के इस प्रपोजल को एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन अभी भी ये प्रपोजल इंप्लीमेंट नहीं हुआ है। तो कुछ जो आप कह सकते हो ना कि आप कह लो कि इस टाइप के लोग होते हैं जो कि बहुत प्रैक्टिकल होते हैं, या फिर कह लो कि जो इस बात में भरोसा रखते हैं कि हाँ भाई इंटरनेशनल कम्युनिटी में दया आ जाएगी, वो गरीब लोगों के लिए काम करेंगे। उन्होंने सोचा था कि एमसी ट्वेल्व तक, ये जो ट्वेल्थ मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस होने वाली है नवंबर 2021 में, इस तक तो कोई ना कोई ऐसा एग्रीमेंट आ ही जाएगा जिसके चलते दुनिया भर में जो भी वैक्सीन्स हैं उसके ऊपर आईपीआर रिक्वायरमेंट्स को रिलैक्स कर दिया जाएगा और दुनिया भर में वैक्सीन्स को थोड़ा बहुत फ्री में बांटा जाएगा। लेकिन ऐसा लग नहीं रहा है, क्योंकि रिसेंटली ही वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल नगोजी ओकोंजो इन्होंने क्या किया कि एक आप कह सकते हो डिस्कशन में पार्टिसिपेट किया और उस डिस्कशन में इन्होंने इस कोविड 19 की टेक्नोलॉजी के आईपीआर को रिलैक्स करने के पर्सपेक्टिव में कुछ भी नहीं बोला। इससे क्या पता चलता है? इससे यह पता चलता है कि अभी भी जो बड़ी बड़ी कंट्रीज हैं और जो बड़ी बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनी है, ये किसी भी प्रकार के आईपीआर रिलैक्स नहीं करना चाहते हैं, ये अपनी वैक्सीन को हैवी दाम में बेच के पैसा कमाना चाहते हैं। फिर एक और जो टॉपिक है जिसके ऊपर इस वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में बातचीत होगी वो है फिशरीज सब्सिडी। दुनिया की ऐसी बहुत सी कंट्रीज हैं जो कि अपनी फिशरी इंडस्ट्री को बहुत ज्यादा सब्सिडी देती हैं। फॉर एग्जाम्पल चाइना, उसके चलते जो मल्टी मल्टी आप कह लो नेशनल फिशरीज कॉर्पोरेशन है, ये अनसस्टेनेबल प्रकार से फिशिंग करते हैं और वो जो अनसस्टेनेबल फिशिंग है उसके चलते होता यह है कि जो ग्लोबल फिश स्टॉक्स हैं वो डिप्लीट होते हैं, जिसके चलते low income countries, developing countries में ज्यादा फिश कैच आता नहीं है और उससे उनके न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट थ्रेटन होते हैं। जैसे इंडिया के अंदर जो स्मॉल फिशरमैन है उनके लाइवलीहुड थ्रेटन है। जब ग्लोबल फिशिंग स्टॉक्स डिप्लीट होंगे तो ऑब्वियस ही बात है जो छोटे-छोटे फिशरमैन है, क्योंकि बड़ी-बड़ी जो कंपनीज हैं उनके पास लेटेस्ट लेवल के इक्विपमेंट्स होते हैं, अच्छी बोटें होती हैं, उन बोटों से वो ज्यादा फिश कैच कर लेते हैं। और इंडिया में और भी जो अफ्रीका की कंट्रीज हैं, यहाँ पे जो छोटे-छोटे फिश फार्मर्स हैं उनके पास छोटी-छोटी नाव है, उस पे वो इनफ अमाउंट ऑफ मछलियां नहीं पकड़ पाते। तो कुल मिला के सस्टेनेबल फिशिंग और फिशरी सेक्टर को कुछ कंपनीज एक लिमिट से ज्यादा जो सब्सिडीज देते हैं, इसके अगेंस्ट यहाँ पे बात की जा रही है। कहाँ पे? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में। फिर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में रिसेंटली इस स्टेप पे भी बातचीत होगी कि ओईसीडी और जी ट्वेंटी ने मिलके ये जो ग्लोबल मिनिमम टैक्स इंपोज किया है डिजिटल कंपनीज के ऊपर, ये काफी, देखिए ये एक अच्छा स्टेप है। अगर आप ग्लोबल मिनिमम टैक्स इंपोज करते हो तो नो डाउट वो बड़ी-बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज जो कि अपने प्रॉफिट को शिफ्ट करके कम टैक्स भरती थी, वो यहाँ पे थोड़ा बहुत टैक्स भरेंगी, डेवलप्ड कंट्रीज के पास ज्यादा पैसा आएगा और फिर इस ज्यादा पैसे को लोगों की भलाई में और इंटरनेशनल अकाउंटेबिलिटी में डेवलप्ड कंट्रीज खत्म कर सकती हैं। एक और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पे बातचीत का, वो है ई कॉमर्स। ई कॉमर्स को लेके बातचीत WTO में 1998 से हो रही थी, लेकिन बातचीत का कैरेक्टर बदल गया अब। जब 1998 में बातचीत होती थी ना, तो उस समय पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट एजेंडा था, वो एजेंडा था taking into account the economic, financial and developmental needs of the developing countries. देखिए ई कॉमर्स के ऊपर 1998 में जब WTO में बात हुई तो डेवलपिंग कंट्रीज के इंटरेस्ट को स्पेसिफिकली यहाँ पे कंसीडरेशन में रखा गया है। लेकिन फास्ट फॉरवर्ड टू 2021, आज की डेट में जब भी 2021 में ई कॉमर्स के ऊपर बातचीत होती है तो बस केवल इस बात के ऊपर फोकस रहता है कि ई कॉमर्स के अंदर अगर यूएसए से इंडिया में या मान लीजिए किसी एक कंट्री से कंट्री बी में कोई ई कॉमर्स का सामान जा रहा हो तो उसके ऊपर कितनी इंपोर्ट ड्यूटी लगाई जाएगी, उसके ऊपर कितने ट्रेड रिस्ट्रिक्शंस होंगे। अब इस एजेंडा को ही हटा दिया गया है कि डेवलपिंग कंट्रीज के डेवलपमेंट पे आप कैसे ध्यान दोगे। तो कुल मिला के 1998 में जो ई कॉमर्स के ऊपर बातचीत होती थी और 2021 में जो ई कॉमर्स के ऊपर बातचीत हो रही है, फर्क इतना है कि developmental needs of developing countries को एजेंडा से यहाँ पे हटा दिया गया है, जो कि बिल्कुल भी सही नहीं है। तो कुल मिला के वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के काम करने के तरीके को फ्लॉड बताया जा रहा है। क्यों फ्लॉड बताया जा रहा है? क्योंकि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक इन्फ्लुएंशियल तबका है कुछ सिलेक्टेड डेवलप्ड कंट्रीज का, और ये सिलेक्टेड डेवलप्ड कंट्रीज का तबका कुछ इनिशिएटिव्स को डिवाइस करता है और फिर उस इनिशिएटिव को बाकी सारी कंट्रीज के ऊपर इंप्लीमेंट करने की कोशिश करता है। और जब बाकी सारी कंट्रीज दबाव में नहीं आती हैं तब यहाँ पे एक टसल की स्थिति ओरिजिनेट होती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक चीज है जॉइंट स्टेटमेंट इनिशिएटिव्स। कई बार ऐसा हुआ है कि ई कॉमर्स को लेके, इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन को लेके जबरदस्ती यहाँ पे डेवलप्ड कंट्रीज ने डेवलपिंग कंट्रीज के ऊपर चीजों को इंपोज करने की कोशिश की है, लेकिन ऑब्वियसली बात है डेवलप, डेवलपिंग कंट्रीज ने पुश बैक किया है। जैसे कि 2001 में Doha ministerial declaration, Doha ministerial declaration में एक वर्क प्रोग्राम और इन्वेस्टमेंट को लाने की कोशिश की गई, अडॉप्ट करने की कोशिश की गई, लेकिन डेवलपिंग कंट्रीज ने इसको अपोज किया। इंडिया भी इसमें इंक्लूडेड था। डेवलपिंग कंट्रीज ने बोला कि इससे इंडिया के इंटरेस्ट वॉलेट होंगे, इंडिया के अंदर जो डोमेस्टिक प्रोडक्ट प्रोड्यूसर्स हैं उनके इंटरेस्ट वॉलेट होंगे। और ऐसा कई बार हुआ है। कुछ मल्टीलैटरल कमिटमेंट्स को यहाँ पे WTO ने इंपोज कराने की कोशिश की, उसमें कुछ सिलेक्टेड डेवलप्ड कंट्रीज ने इंपोज कराने की कोशिश की, जिनको कभी-कभी आप जॉइंट स्टेटमेंट इनिशिएटिव्स बोलते हो, जिसको इंडिया जैसी डेवलपिंग कंट्रीज ने कई बार पुश बैक किया है। तो कुल मिला के WTO के ऊपर ये इल्जाम लगाया जाता है कि WTO अक्सर कर डेवलप्ड कंट्रीज के एजेंडा को प्रमोट करता है, जिसको कई बार पुश बैक करने की कोशिश करती हैं डेवलपिंग कंट्रीज। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं, keeping the faith. Following WHO approval, Bharat Biotech must prioritize global supply. देखिए, रिसेंटली वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इमरजेंसी यूज अप्रूवल दे दिया है कोवैक्सीन को। कोवैक्सीन किसने बनाई है? भारत बायोटेक ने। अब ऑब्वियस सी बात है कोवैक्सीन की अवेलेबिलिटी पूरी दुनिया में और बढ़ जाएगी, और कोवैक्स नाम का ये जो ग्लोबल ग्रुपिंग है, जो कि दुनिया की जो अंडर डेवलप्ड इलाके हैं वहां पे वैक्सीनेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, उसमें कोवैक्सीन का नंबर बनेगा, क्योंकि उस पर्टिकुलर ग्रुपिंग में जो भी वैक्सीन अवेलेबल करवाई जाती हैं एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, वैक्सीनेशन के लिए, वो कम से कम WHO द्वारा या यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी द्वारा या यूएस के फाडा द्वारा अप्रूव्ड होनी चाहिए। तो कोवैक्सीन को फाइनली यहाँ पे अप्रूवल मिल गया। WHO का एम है कि इस साल के एंड तक 40% लोगों को वैक्सीनेशन मिल जाए, तो इस एम को भी पूरा करने के लिए ज्यादा से ज्यादा वैक्सीन का अप्रूवल जरूरी है, तो डेफिनेटली कोवैक्सीन का अप्रूवल यहाँ पे मदद करेगा। लेकिन ये जो 40% को वैक्सीनेट करने वाला जो टारगेट है वो हो नहीं पाएगा, क्योंकि लो इनकम कंट्रीज में अभी भी एक ही परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको कंप्लीट वैक्सीनेशन मिल चुका है, ज्यादातर को वैक्सीनेशन नहीं मिला है। 70 कंट्रीज अभी ऐसी हैं जो अभी 10% ऑफ द पॉपुलेशन को वैक्सीनेट नहीं कर पाई हैं। 30 कंट्रीज ऐसी हैं अब तक, ज्यादातर जो अफ्रीका में है, जो अपनी 2% आबादी को भी वैक्सीनेट नहीं कर पाई हैं।
लैटिन अमेरिका में आप कह सकते हो कि लगभग 25% आबादी को एक वैक्सीन डोज मिल चुकी है। तो कुल मिला के वैक्सीनेशन का जो स्टेटस है, वैसे तो इंडिया को काफी क्रिटिसाइज किया जाता है, लेकिन फिर भी इंडिया का ट्रैक रिकॉर्ड मैं बोलूँगा कि लैटिन अमेरिका, अफ्रीका, इन सबसे बहुत अच्छा है। अफ्रीका जैसी लो इनकम कंट्रीज में तो अभी एक परसेंट, दो परसेंट लोगों को भी कंप्लीट जैब नहीं मिल पाई, ऐसी बहुत सी कंट्रीज हैं। तो ऐसे केस में कोवैक्सीन, जो कि एक indigenous inactivated whole virion vaccine है, मतलब क्या है? मतलब कोरोना वैक्सीन, कोरोना के ही वायरस को लिया गया और उसको बिल्कुल इनएफेक्टिव कर दिया गया, उसको मार दिया गया, उसको इस फॉर्म में ले आया गया कि वो आपको इन्फेक्ट नहीं कर सकता, और वो आपके शरीर में इंजेक्ट किया जाएगा, जिससे आपके अंदर इम्यूनिटी आएगी और आप फिर लड़ पाओगे बीमारी से, मतलब को ये कोरोना से आप लड़ पाओगे। हाँ, कोवैक्सीन के अप्रूवल प्रोसेस में एक बड़ी प्रॉब्लम हुई कि बहुत तेजी से यहाँ पे कोवैक्सीन को रेगुलेटरी अप्रूवल दिया गया था इंडिया में। इंडिया में कोविड नाइनटीन के फेज थ्री के, मतलब कोवैक्सीन के फेज थ्री के एफिशिएंसी डाटा बाहर नहीं आया था, उसके बावजूद यहाँ पे कोवैक्सीन को अप्रूवल मिल गया था। लेकिन डब्ल्यू एच ओ में ऐसा नहीं हुआ। डब्ल्यू एच ओ ने एक एक एस्पेक्ट को खंगाला होगा, तभी तो डब्ल्यू एच ओ में अप्रूवल मिलने में इतनी डिले हुई है। ओके, भारत बायोटेक की बात की जाए, भारत बायोटेक कोवैक्सीन को बना रहा है, तो ओवरऑल वैक्सीनेशन में ट्रैक रिकॉर्ड इंडिया में इनका इतना अच्छा नहीं है, क्योंकि सबसे पहले इनको अप्रूवल मिला था। बट प्रॉब्लम यहाँ पे यह है कि ओवरऑल इंडिया में जितना भी वैक्सीनेशन हुआ है केवल बारह प्रतिशत कोवैक्सीन से हुआ है, ज्यादातर कोविशील्ड से हुआ है। ओके, और जब सरकार ने, केंद्र की सरकार ने पचहत्तर परसेंट वैक्सीन के स्टॉक्स को अनाउंस किया, उससे पहले कोवैक्सीन बड़ी महँगी मिल रही थी। इनफैक्ट जब मैं वैक्सीनेशन लगवाने गया था, कोवैक्सीन बारह सौ जने तेरह सौ रुपए की थी और कोविशील्ड सात सौ रुपए की थी। मतलब कोवैक्सीन फ्री में लग गई तो लग गई, अगर प्राइवेट में कोई अपना पैसा खर्च करके लगवाएगा तो वो कोविशील्ड लगवाएगा, क्योंकि पांच सौ छह सौ रुपए सस्ती पड़ रही है Covishield with comparison to Covaxin. सरकारी में जिसको कोवैक्सीन लग गई उसकी बात देखो अलग है। तो कुल मिला के आप यहाँ पे कह सकते हो कि डेफिनेटली यहाँ पे भारत बायोटेक की जो कोवैक्सीन है ये एक बड़ा पोटेंशियल अल्टरनेटिव देती है वैक्सीनेशन को बढ़ाने के लिए। एक चीज को यहाँ पे समझने की जरूरत है, जब इंडिया के central drug standard control organisation ने और डीसीजीआई ने कोवैक्सीन को इतनी तेजी से अप्रूवल दे दिया, डब्ल्यू एच ओ में अप्रूवल लेने में इतना टाइम क्यों लग गया? क्योंकि डब्ल्यू एच ओ ने ये जो एस्ट्राजेनेका कोविशील्ड वैक्सीन थी इसको केवल चार हफ्तों में अप्रूवल दे दिया था। बट ऐसा क्या हुआ कि कोवैक्सीन को अप्रूवल देने में बीस हफ्ते से ज्यादा लग गए? इस बात के ऊपर प्रॉपर एनालिसिस करना यहाँ पे बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है ना। क्योंकि आगे आने वाले समय में, क्योंकि अभी कोवैक्सीन को एडल्ट्स में देने के लिए अप्रूवल मिला है और अभी इंडिया में कोवैक्सीन भाई बच्चों के लिए भी अप्रूव कर दी गई है, तो बच्चों के रिस्पेक्ट में एफिशिएंसी डाटा एक बड़े स्केल पे रिलीज करने की जरूरत है, ताकि आगे आने वाले समय में चाइल्ड एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जब कोवैक्सीन की एप्लीकेशन जाए W T O, W H O में तो इतना डिले ना हो।
क्योंकि क्या है कि इससे वैक्सीन की अकाउंटेबिलिटी के ऊपर सवाल उठते हैं कि भाई ये वैक्सीन क्यों नहीं अप्रूव हो रही है। नेक्स्ट बात करते हैं the cost of prohibition. The spurt in hooch tragedies in 2021 points to the failure of alcohol policy ban in Bihar. अब आपके सामने यहाँ पे एक सवाल आएगा कि भाई ये हूच ट्रेजेडी क्या होता है? तो हूच मतलब आप समझ लीजिए कि अल्कोहलिक ड्रिंक, एक inferior alcoholic drink, illicit whisky, illegal whisky, ठीक है ना, ऐसी विस्की जो कि हेल्दी ना हो, हो सकता है बिना गवर्नमेंट रेगुलेटेड हो। जैसे कि होता है ना कि देसी दारू पीने से तबीयत खराब हो गई, हम एक देसी दारू होती है जो कि गवर्नमेंटल रेगुलेशन के अंदर बनती है, और Bihar में तो दारू बैन है, तो Bihar में जब दारू बैन है तो दारू बन ही नहीं सकती, तो इलीगल तरीके से दारू बनाई जाती है, दूसरे स्टेटों से इलीगल तरीके से दारू को इंपोर्ट किया जाता है, और उसी दारू को पी के 25 लोगों की मौत हो गई Bihar के गोपालगंज में और वेस्ट चंपारण डिस्ट्रिक्ट में, 5 लोगों की मौत हो गई मुजफ्फरपुर में। और ये सब क्यों हुआ था? क्योंकि स्पूरियस लिक्वर को यहाँ पे कंज्यूम किया गया। तो डेफिनेटली यहाँ पे खराब दारू पीने से यहाँ पे मौत हुई, ये तो एक वजह है ही। एक वजह यहाँ पे है टोटल प्रोहिबिशन लॉ। ये जो टोटल प्रोहिबिशन लॉ है जो पिछले 5 साल से ज्यादा से इंप्लीमेंटेड है Bihar में, इसके चलते हो क्या रहा है कि दारू पीना और दारू बनाना अलाउड नहीं है Bihar के अंदर। लेकिन अब जो दारूबाज हैं उनको तो किसी भी हाल में दारू चाहिए ही चाहिए, उनको तो बिना दारू पिए सुबह बाथरूम भी ना जा पाए वो। तो ऐसे केसेस में ओवरऑल अनरेगुलेटेड प्रोडक्शन बढ़ता है दारू का। दारू की जो ब्लैक मार्केट में सेल है वो बढ़ती है, इलिसिट दारू ब्लैक मार्केट में बिकना शुरू होती है, उसका रेगुलेशन यहाँ पे खत्म हो जाता है और प्रोहिबिशन का ओवरऑल जो ऑब्जेक्टिव है वो काउंटर चला जाता है। क्योंकि देखिए प्रोहिबिशन का ऑब्जेक्टिव ये था कि दारू के कंजम्पशन को आप कम करो, कंजम्पशन डेफिनेटली कम हो रहा है, लेकिन ये जो इलीगल तरीके से दारू का सेल हो रहा है इससे लोगों की जान जा रही। इससे तो बेटर ये होता कि ओवर द काउंटर दारू बिक्री होती, कम से कम उससे लोगों की जान नहीं जाती। अब एक बात और बता दूं, Bihar में जो दारू के ऊपर बैन लगा है ना, ये सस्टेन इसलिए हो पाया है क्योंकि पॉपुलेशन के एक बहुत बड़े तबके ने इस बैन को सपोर्ट किया है। जितनी भी रूरल वुमेन है Bihar के अंदर, उन्होंने दारू के ऊपर बैन को सपोर्ट किया है। और ये जो जनता दल यूनाइटेड की नीतीश कुमार की सरकार है, इसको दिल खोल के वोट दिया है। आदमियों में भी सब लोग तो दारू पीते नहीं है, तो जो दारू नहीं पीता वो तो बैन को सपोर्ट करेगा ही करेगा। प्रॉब्लम उसको है जो दारू पीने का आदी है, वो यहाँ पे परेशान है। कुल मिला के अगर आप देखो तो 2016 अप्रैल में जब बैन लगाया गया था तब से लेके फरवरी 2021 तक 3.46 लाख लोगों को इलीगल तरीके से दारू इस्तेमाल करने के लिए अरेस्ट किया गया। 150 lakh litres of country made and Indian made foreign liquor को यहाँ पे सीज किया गया है। तो भले ही आप दारू के बैन को लगा के बैठे हो, लेकिन दारू के मामले में एक इलीगल पैरेलल इकोनॉमी चल रही है Bihar के अंदर, जिसको रोक पाना काफी मुश्किल हो रहा है और ये खतरनाक है। नो डाउट यहाँ पे नीतीश कुमार और उनकी पॉलिटिकल पार्टी को और उनके अलाई भारतीय जनता पार्टी को पॉलिटिकल फायदा हुआ है और दारू को रोकने से, कहीं ना कहीं रूरल वुमेन खुश हैं। शुरुआत में दारू के बैन से पैसों का जो इन्वेस्टमेंट था फूड में, एक्सपेंडिचर में, बेसिक गुड्स में, ये भी बढ़ा था। बट डेफिनेटली यहाँ पे इस प्रकार की भी खबरें आती रहती हैं। 2021 में अब तक 60 लोगों की जानें जा चुकी हैं स्पूरियस दारू के कंजम्पशन के चलते। तो ये जो हूच ट्रेजेडीज हैं, ये हूच ट्रेजेडी ये बताती हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन काफी इनेबल है लिक्वर सेल्स की ब्लैक मार्केटिंग को रोकने के लिए। क्योंकि जब डिमांड है तो जो अनसोशल प्लेयर्स हैं वो जैसे ना तैसे करके दारू को बेच के पैसा कमाने की यहाँ पे कोशिश करेंगे। तो अब ऐसा तो यहाँ पे ऑथर के ने एंड में ये कहा नहीं है कि भाई दारू को अलाउ कर दो और लोगों के अंदर आप एक अवेयरनेस लाने की कोशिश करो कि वो दारू ना पिए, क्योंकि दारू के अगेंस्ट आप कभी अवेयरनेस ला ही नहीं सकते। नो डाउट सिगरेट के पैकेट पे कैंसर की फोटो बनी होती है कि ये पीने से आपको कैंसर हो जाएगा, लेकिन क्या लोगों ने सिगरेट पीनी बंद की? ऑब्वियसली बात उन्होंने बंद नहीं की। उन्होंने क्या है कि भाई जिंदगी को धुएं में उड़ाया जा, ठीक है ना, मतलब आप जब मरेंगे तब मरेंगे, देखा जाएगा, अभी तो पी लो। तो टोटल प्रोहिबिशन को प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट करना जरूरी है और वो यहाँ पे इंप्लीमेंट हो नहीं पा रहा है Bihar में। तो इसको बताया जा रहा है कॉस्ट ऑफ प्रोहिबिशन, कि आपने प्रोहिबिशन तो लगा दिया लेकिन इस प्रोहिबिशन की क्या कॉस्ट है वो यहाँ पे दिख रही है। ह्यूज स्ट्रेटजीज हो रही हैं, लोगों की जान जा रही है, ह्यूमन रिसोर्स का नुकसान हो रहा है और एक पैरेलल इकोनॉमी, एक इलीगल पैरेलल इकोनॉमी जो कि स्पूरियस कंट्री लिक्वर बेचती है वो यहाँ पे प्रोलिफरेट करती हुई नजर आ रही है। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं, the right time for India to have its own climate law. तो ये भाई यूनाइटेड नेशंस की क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस चल रही है सीओपी 26, कब से कब तक? 31 अक्टूबर से 12 नवंबर तक। आप कह सकते हो कि पिछले कई सालों की सबसे इंपॉर्टेंट क्लाइमेट समिट है, ग्लासगो स्कॉटलैंड में हो रही है। हमारे मोदी जी पहुंचे और मोदी जी ने 1 नवंबर को मास्टर स्ट्रोक फेंका इंडिया का, पंचामृत का सिद्धांत दिया। इस पंचामृत के सिद्धांत के अंदर कौन-कौन से 5 फैक्टर्स हैं मैं पहले कई बार आपसे बता चुका हूं, आपसे सवाल भी पूछ चुका हूं, मैं उसको दोबारा यहां पे रिपीट नहीं कर रहा, ठीक है। 2015 के पेरिस अकॉर्ड के प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन के लिए इंडिया ने अपने जो प्रोमिसेस हैं वो दे दिए हैं, बाकी कंट्रीज धीरे-धीरे करके अपने प्रोमिसेस दे रही हैं। इंडिया के जो union minister for environment, forest और क्लाइमेट चेंज है भूपेंद्र यादव, इन्होंने फिर से रीअसर्ट किया कि भाई डेवलप्ड कंट्रीज को डेवलपिंग कंट्रीज को 100 बिलियन डॉलर एक साल देना चाहिए। हालांकि मैंने कल ही आपको एक एडिटोरियल के थ्रू बताया था कि 2030 तक ये अमाउंट लगभग 200 बिलियन डॉलर होगा और 2050 तक हो सकता है कि 280 से 500 बिलियन डॉलर हो जाए। तो 100 बिलियन डॉलर अ ईयर वाली फाइनेंसिंग काम देने वाली नहीं है। बहरहाल इस पर्टिकुलर आर्टिकल का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो कुछ और है।
मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि भले ही इंडिया अपने सिद्धांत को, अपने स्टैंड को ग्लासगो में एकदम क्रिस्टल क्लियर कराया है, लेकिन ये इंडिया के लिए एक सही समय है, राइट टाइम है कि इंडिया अपना खुद का एक Climate law बनाए। एक ऐसा Climate law जो कि इंडिया के अंदर क्लाइमेट जस्टिस के गोल को, कार्बन स्पेस के गोल को और एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के गोल को पूरा करे। तो क्या इंडिया के अंदर लॉ नहीं है? लॉ है इंडिया के अंदर। फॉर एग्जाम्पल इंडिया के अंदर इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट है 1986 का, इंडिया के अंदर air prevention and control of pollution act है 1981 का, इंडिया के अंदर water prevention and control of pollution act है 1974 का, इंडिया के अंदर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है 1972 का। बट ये wild life, environment, air, water, इनको आप एक होलिस्टिक क्लाइमेट एग्रीमेंट नहीं बोल सकते। कल की डेट में इंडिया के अंदर साइक्लोन आता है, डिजास्टर आता है, अर्थक्वेक आता है, इस प्रकार की चीज, फ्लड्स आते हैं, तब कैसे डील करोगे आप? तब आप डिजास्टर पे आ जाते हो, डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट। लेकिन disaster management act post disaster की चीजों को रिजॉल्व करता है। एक बार बाढ़ आ गई, एक बार भूकंप आ गया, एक बार साइक्लोन आ गया, तो उसके बाद आप कैसे मैनेज करोगे इस पे डिपेंड करता है। लेकिन हमें एक ऐसा Climate law चाहिए जो कि प्री डिजास्टर के फेजेस में चीजों को सॉर्ट आउट करके ओवरऑल स्टेबिलिटी लाने की कोशिश करे। और इसके लिए एक Climate law, एक होलिस्टिक Climate law यहां पे बनाने की जरूरत है, ऐसा नेहा सिन्हा बोल रही हैं। फिर नेहा सिन्हा यहाँ पे एग्जाम्पल देने की, अगर आप एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट को उठा के देखो तो जो क्लॉज 24 है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट का, ये बोलता है इफेक्ट ऑफ अदर लॉज। मतलब कि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर अगर कोई वायलेशन हुआ है और किसी दूसरे लॉ के अंदर वायलेशन हुआ है तो दूसरे लॉ के अंदर उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल के ऊपर चार्जेस लगाए जाएंगे। तो इसका मतलब क्या है कि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट काफी कमजोर हो गया when it comes to punishing the environmental culprits. तो एक ऐसा Climate law जहां पे क्लाइमेट एक्शन को इंटीग्रेट किया जा सके, एडेप्टेशन और मिटिगेशन को मिलाया जा सके, कॉम्प्रिहेंसिव क्लाइमेट एक्शन लिया जा सके, टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी हो उस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के पास, इकोसिस्टम रेस्टोरेशन, नेचुरल हैजार्ड को रिड्यूस करना, कार्बन सिंक को बढ़ाना, ये सब एक एजेंसी मिलके कर सके, ऐसी यहां पे एक लॉ बनाने की जरूरत है। तभी 500 गीगावाट का जो हमारा गोल है 2030 तक का हम पूरा कर पाएंगे, तभी हम अपने इंडेंजर्ड ग्रासलैंड्स को बचा पाएंगे, हमारी डेजर्ट्स बर्ड जैसे कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को हम बचा पाएंगे। फिर यहाँ पे ओवरऑल एक Climate law को दो एस्पेक्ट्स और देखने हैं। पहला तो वो Climate law एक ऐसा इंस्टीट्यूशन बनाएगा जो कि क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड प्लान्स को डिवाइस करेगा। आप कह सकते हो कमीशन फॉर क्लाइमेट चेंज जैसा ऑर्गेनाइजेशन बनाया जा सकता है जिसके पास पावर होगी, अथॉरिटी होगी, वो डायरेक्शन इशू कर सके, क्लाइमेट को कंट्रोल करने के लिए, क्लाइमेट को स्टेबलाइज करने के लिए प्लान्स और प्रोग्राम्स को प्रमोट कर सके, इंप्लीमेंट कर सके। इस कमीशन फॉर क्लाइमेट चेंज के पास क्वासी जुडिशियल पावर होनी चाहिए जो कि सिविल कोर्ट के नेचर की हो।
इसके पास एक टेक्निकल कमेटी होनी चाहिए जो कि टेक्निकल एनवायरमेंटल मैटर्स में इसकी मदद करे। पब्लिक और प्राइवेट एजेंसीज इसको अकाउंटेबल होने चाहिए। पब्लिक प्राइवेट एजेंसीज के ऊपर एनवायरमेंटल फील्ड्स में ये बॉडी ऑब्लिगेशंस इंपोज कर सके, इसके पास ऐसी ताकत होनी चाहिए। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं, ठीक है। तो ओवरऑल यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, जैसे वैसे तो आप देखो कि नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल भी है, लेकिन वो एक प्रॉपर जुडिशियल अथॉरिटी की तरह हमारे सामने आ रही है। एक ऐसी बॉडी जो होलिस्टिकली क्लाइमेट से रिलेटेड हर चीज को डील करे, ये बननी चाहिए यहाँ पे, ऐसा यहाँ पे ऑथर का बोलना है। फिर ऑथर यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स भी दे रही हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ऑथर यहाँ पे एग्जाम्पल दे रही है, रिसेंटली नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल में एक केस चला और उस केस में यह पता चला कि NTPC, national thermal power corporation, आपको पता है कि एनटीपीसी के पावर प्लांट्स पूरे इंडिया में, इन पावर प्लांट्स को कोयले की जरूरत है। वो कोयला कोयले की खदानों से आता है और उस कोयले को लेके कौन आती है? ये जो कोयला ट्रेन होती है, जो हमारी मालगाड़ियां होती है, उसमें कोयला भर भर के जाता है। अब पता यह चला रिसेंटली 1999 में सुप्रीम कोर्ट का डायरेक्शन था कि ये जो कोल वैगन्स होते हैं ना, जो ट्रेन होती है जिसमें कोयला भर भर के जाता है कोयले की खदानों से निकल के एनटीपीसी के प्लांट तक या कहीं और, इन कोल वैगन्स को ऊपर से ढाकने की जरूरत थी, जो कि जहां जहां से भी ये कोल वैगन्स चल के जाते हैं वहां वहां पे कोयले के जो माइन्यूट पार्टिकल्स है उड़ते रहते हैं, तो पर्टिकुलेट पॉल्यूशन बढ़ता है जो कि आसपास रहने वाले लोगों की हेल्थ पे एडवर्स इफेक्ट डाल सकता था। 2020 में मालूम यह पड़ा कि एनटीपीसी ने कभी इस नियम कानून को इंप्लीमेंट ही नहीं किया। एनटीपीसी की खदानों तक जो भी ट्रेनें कोल वैगन्स में कोयला लेके पहुंचती हैं, वो कोयला इज ओपन टू एयर। जब वो ओपन टू एयर होता है तो उस कोयले से माइन्यूट पॉल्यूटिंग पार्टिकल्स निकलते रहते हैं और एनवायरनमेंट को पॉल्यूट करते रहते हैं। आसपास जो लोग रहते हैं उनकी हेल्थ पे हैजार्डस इफेक्ट डालते रहते हैं। तो ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है कि एनवायरमेंटल एलाक्रिटी यहाँ पे मिसिंग है। यहाँ पे एनटीपीसी को रिस्पॉन्सिबल ठहराने की जरूरत थी, यहाँ रियल टाइम में चीजों को मॉनिटर करने की जरूरत थी और किसी ने इसको मॉनिटर किया ही नहीं। इसीलिए हमें एक क्लाइमेट कमीशन की जरूरत है, एक Climate law की जरूरत है जो कि इस प्रकार की चीजों को सॉर्ट आउट कर सके, ठीक है। प्लस कुछ और एग्जाम्पल्स, जैसे दिल्ली में प्लास्टिक के ऊपर बैन लगा दिया गया। अब दिल्ली में प्लास्टिक के ऊपर का बैन तब तक सक्सेसफुल नहीं हो सकता जब तक कोई एक वायबल सब्सटीट्यूट ना बनाया जाए। तो प्लास्टिक को अगर आप बैन कर रहे हो तो प्लास्टिक के अल्टरनेटिव की तरह एक वायबल सब्सटीट्यूट बनाना जरूरी है और वो एक क्लाइमेट कमीशन कर सकता है जो कि स्पेसिफिकली उस फील्ड में काम कर रहा हो। आपको पता है प्लास्टिक बैग पेट्रोलियम प्रोडक्ट से बनते हैं और ये आप कह सकते हो, अ, डिग्रेडेबल नहीं होते हैं, तो एनवायरनमेंट में हमेशा के लिए रह जाते हैं। तो ठीक है, आपने प्लास्टिक बैन कर दी, अच्छी बात है, लेकिन उसका सब्सटीट्यूट तो बनाओ। सब्सटीट्यूट बनाने के लिए काम नहीं कर हो रहा है, तो एक क्लाइमेट कमीशन इस प्रकार के सब्सटीट्यूट को बना सकता है। तो एनवायरनमेंट को स्टेबलाइज करने के लिए हम जितने भी एक्शंस ले रहे हैं, उन एक्शंस के आफ्टर इफेक्ट्स को मिनिमाइज करने के लिए Climate law, एक क्लाइमेट एजेंसी की जरूरत है, जो कि हमारे पास पूरी तरीके से यहाँ पे मिसिंग है, ठीक है।
तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं, ये हो नहीं पा रही हैं। उसके बाद अगर आप देखो तो इस नए Climate law में कुछ अकाउंटेबिलिटी के मैकेनिज्म को लाने की जरूरत है, कुछ लायबिलिटी के मैकेनिज्म को भी लाने की जरूरत है। मतलब अगर कोई बड़ी बॉडी इन्वायरमेंटल रेगुलेशंस को वायलेट कर रही है तो उसको रिस्पॉन्सिबल ठहराना, उसको सजा देना, ये भी यहाँ पे बहुत जरूरी हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखो तो पौड़ी उत्तराखंड में एक श्रीनगर डैम है। क्या हुआ कि 2013 में श्रीनगर डैम के गेट्स खोल दिए गए और जब ये गेट खोले गए तो उसमें बहुत सारा आप कह लो कि जो मक था वो निकला और उस मक ने डाउनस्ट्रीम इलाकों में बहुत तबाही मचाई। अब आप बोलोगे सर ये मक क्या होता है, तो मक कुछ इस प्रकार के पत्थर आपको नजर आएंगे, ये पत्थर आपको दिख रहे हैं। होता ये है कि डैम में पानी स्टिल रहता है तो जो छोटे-छोटे कंसोलिडेटेड डिपॉजिट होते हैं वो डैम की डेप्थ में जाके पत्थरों में बदल जाते हैं और फिर जब डैम के गेट ओपन किए जाते हैं ना बड़े स्केल पे, तो ऐसे बहुत से पत्थर पानी के साथ निकलते हैं और ये पत्थर डाउनस्ट्रीम इलाके में एग्रीकल्चरल फील्ड्स को बर्बाद कर सकते हैं, लोगों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो ये जो मक डिस्पोजल है इससे कभी-कभी खासा नुकसान हो जाता है। एक ऐसा ही नुकसान हुआ था जब पौड़ी उत्तराखंड के श्रीनगर डैम में 2013 में जब ज्यादा पानी आ गया था तो बहुत बड़े फील्ड में पानी छोड़ दिया गया था, 8 फीट ऊंचे मक डिपॉजिट्स हो गए थे, एग्रीकल्चरल फील्ड तबाह हो गए थे, जान माल का नुकसान हुआ था। तो इस प्रकार के जब इवेंट्स होते हैं तो जो पर्टिकुलर बॉडी इस इवेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जैसे इस केस में श्रीनगर डैम थी, उनको रिस्पॉन्सिबल ठहराना जरूरी है। इस प्रकार की बॉडीज को रिस्पॉन्सिबल ठहराने के लिए जरूरी नहीं है कि हम एनजीटी में जाएं या हाई कोर्ट में जाएं, हम सुप्रीम कोर्ट में जाएं। एक Climate law के अंदर एक प्रॉपर कमीशन बनना चाहिए, वो कमीशन एग्जीक्यूटिव बॉडी की तरह काम करे और वो यहाँ पे चीजों को टेकअप करे, वो यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी को तय करे। क्योंकि इस प्रकार की एक्टिविटीज को आप एक्ट ऑफ गॉड बोल के साइड नहीं कर सकते, आपको यहाँ पे अकाउंटेबिलिटी फिक्स करनी पड़ेगी और इस अकाउंटेबिलिटी को फिक्स करने के लिए क्लाइमेट चेंज के रिस्पेक्ट में एक प्रॉपर लॉ बनाना पड़ेगा। उस लॉ के अंदर एक प्रॉपर बॉडी होनी चाहिए जो कि क्लाइमेट रिलेटेड रूलिंग्स को और लेजिस्लेशंस को प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट करे। ये सब बातें यहाँ पे बता रखी है नेहा सिन्हा ने। तो ये था आज का editorial discussion दोस्तों। I hope आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला हो। जस्ट इसके बाद आपको डेली करंट अफेयर्स की video भी मिल जाएगी। Video को लाइक और शेयर किए बिना मत जाना। चैनल पे कमेंट करके इसके एंगेजमेंट को बढ़ाइए और ज्वाइन बटन दबा के हो सके तो हेल्प करें। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए अपना।